नमस्कार दोस्तों बस एक मिनट के लिए मेरी बात जल्दी फटाफट से सुन लीजिए अगर आप तक नॉडिफिकेशन पहुचा है तो बहुत अच्छी बात या फिर कभी कभी पहुचता है या फिर पहुचता ही नहीं है तो आप एक काम बिल्कुल अभी के अभी कर लीजि यहां पर आप All पर क्लिक करना ना कि Occasionally पर जब आप All पर क्लिक करोगे तो जब भी मैं आपके वीडियो अप्लोड करूँगा वो आप तक पहुच जाएगी All पर करने के बाद Okay पर क्लिक कर देना सिर्फ अब आपका काम बिल्कुल भी नहीं बचा अब आप तक ओटोमेट at least notification तक पहुँच जाए वो ही बहुत बड़ी बात होगी इसके बावजूद आपको और कुछ नहीं करना है सरकारी नौकरी की information चाहिए तो इतना तो आपको करना ही पड़ेगा अब बात करते हैं आज की वेकैंसी की आज की वेकैंसी जो आपकी आई है वो है MSRTC मतलब परिव महन विभाग में आपकी वेकैंसी आज आई है ट्रांस्पोर्ट में तो इसकी एक एक जानकारी हम लेंगे तो उसके लिए आपको वीडियो को अंतक देखना पड़ेगा एक बार और बोलता हूँ चैनल को यार प्लीज सब्सक्राइब करके घंटी के बैल आइकन को तो मिलेगी अब देखों यहाँ पर डिपार्टमेंट आपका है MSRTC इसके बाद यहाँ पर आपकी जो पोस्ट होगी वह है ड्राइवर की और एक और पोस्ट है वह आपको मैं आगे चलके बताऊंगा और टोटल पोस्ट हैं यहाँ पर 4416 हैं कितनी 4416 बहुत बड़ी वेकैंसी आईए नाटिफिकेशन भी मैं आपको दिखाऊंगा दूसरे चैनल की तरह नाटिफिकेशन पर मैं वीडियो बंद नहीं कर दूंगा अपनी एलिजबिल्टी यहाँ पर 10 और 12 पास है एज लिमिट 24 से 38 साल है एक्जाम की फीस आप सभी के लिए 600 रुपे है जर्णल OBC वा के लिए रहेगी बात करते हैं लास्ट डेट की आठ तारिक दूसरा महिना 2018 इसकी लास्ट डेट रहेगी सेलरी आपको यहाँ पर 26,600 रुपे तक देखने को मिलेगी और प्लस में अलाउनेंस भी देखने को मिलेंगे आपको बहुत सारे अब बात करते हैं यहाँ पर हम स्टार्टिंग डेट की देखो फॉर्म इसके भरना सुरू हो चुके हैं 17-2-2019 से लास्ट डेट मैं रहे आपको बता दी 8-2-2019 ऑल्लाइन माध्यम से आवेदन करना है बताऊंगा मैं कैसे कर रहा है आवेदन उसके बाद required qualification देखिए दोनों पोस्ट के लिए चाहे वो ड्राइवर की हो चाहे वो कंडेक्टर की हो दसवी पास मांगी है बट आपकी ड्राइवर के लिए तो ड्राइविंग लाइसंस होना ज़रूरी है ठीक ना हैवी वीकल मोटर का लाइसंस होना ज़रूरी है और आपको पढ़ना लिखना और समझन आना चाहिए मराथी लेंग्विज में और ये दूसरे वाली पोस्ट के लिए भी आपको मराथी लेंग्विज आनी चाहिए सिर्फ आपकी कौलिफिकेशन दसवी पास है तो आप इसके लिए आविदन कर पाऊगे आयू सीमा की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं एज लिमिट की तो 24 साल से 38 साल तक यहाँ पर अगर आप है तो आप इसके लिए अपलाए कर पाऊगे एज रिलेक्शेशन आपको गौर्मेंट दे देगी यहाँ पर एपलिकेशन की फीज देखिए एपलिकेशन की फीज जनरल OBC वालों के लिए 600 रुपे है SC, ST वालों के लिए 300 रुपे है और इसके बास सेलरी आपको जो यहाँ पर देखने को मिलेगी वो भी बहुत अच्छी है सेलरी आपको यहाँ पर 12,000 से स्टार्टिंग होगी ठीक है न और आपकी बढ़ करके 26,000 रुपे तक जाएगी और साथी में आपको गौर्रमेंट के रूल के हिसाब से आपको अलाउनेंस भी देखने को मिलेंगे बहुत सारी चीजों में अलाउनेंस यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं जॉब लोकेशन आपकी महाराष्ट में रहेगी लेकिन इसे अपलाए ओल ओवर इंडिया से कड़ सकते हैं बात करते हैं सेलेक्शन प्रॉसीज की देखो याँ सेलेक्शन प्रॉसीज में आपका रिटन एक्जाम होगा फिजिकल होगा इसकिल टैस्ट होगा आपसे वो काम करवा करके देखेंगे कि आपको काम आता है या फिर नहीं आता बात करते हैं notification की ठीक है ना ध्यान से देखना notification की notification आपको यहाँ पर हमारी website से मिलेगा website का नाम है आजकी नौकरी.com इसका link आपको नीचे description box में देखने को मिल जाएगा और apply online का form भी आपको यहीं से मिलेगा official website का form भी आपको यहीं से मिल जाएगा तीनों चीजें यहाँ पर है वीडियो को शेर कर दो एक like बनता है और साथी में अगर आपका और कोई comment हो तो नीचे comment करके हमें बताईए आपके support की बहुत जादा जरूरत है अभी फिलहाल तो क्योंकि views बिल्कुल ठप हो चुके ऐसा लगता है कि channel ही बिल्कुल बंध हो चुका है मिलता हूँ मैं आपको next वीडियो में support करो या शेर करो वीडियो को जब ही मैं अच्छी अच्छी vacancies आपके लिए लापाऊंगा Bye, see you in the next video guys